नमस्कार दोस्तों, आज का जो पॉडकास्ट है बेसिकली थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होने वाला है और ऑफ द बीट होने वाला है। ये जो पॉडकास्ट है इसमें सारी घटना जो है वो एब्सोल्यूट ट्रूथ है, इसमें कुछ भी बना के बात नहीं हो रही है, क्योंकि पहली चीज़ तो पॉडकास्ट मोनिटाइज नहीं है, तो अगर आप सोचते हैं कि पैसे आएंगे तो वो भी कोई गलत है। दूसरी चीज़ ये कि आप सोचेंगे कि ये ऐसे ही बता रहे हैं इंटरेस्टिंग करने के लिए, तो हमें क्या मिलेगा उसमें, क्योंकि डुअलिटी काम करती है। अगर मैं कोई भी एक्शन लूँगा तो उस एक्शन के लिए एक इक्वल रिस्पॉन्स होना चाहिए, है ना। ये घटना मेरे साथ खुद घटी थी और इस घटना को मैं विस्तार से बताना चाहता हूँ, क्योंकि आज मेरे पास एक फ़ोटो आई है, मेरा फ्रेंड है, तो उसके कुछ फ्रेंड अभी बैंगलोर में रहते थे, तो अभी दो संडे, लास्ट संडे मतलब दो दिन पहले ये लोग गए हैं, एक जगह बर्थडे केक काट रहे हैं और फ़ोटो में एक कुछ कैप्चर हुआ है। अगर आप चाहते हैं तो वो फ़ोटो मैं आपको दिखाऊंगा। अब वो फ़ोटो मैं कहाँ डालूंगा वो मुझे समझ नहीं आ रहा है, हो सकता है मैं गूगल ड्राइव पे करके आपको भेज दूँ। कई लोग उस फ़ोटो को देख के बोलेंगे फ़ोटोशॉप्ड है। मैंने अपने दोस्तों से बात करी जो काफ़ी अच्छे एडिटर हैं, उन्होंने कहा कि आ, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि एडिटेड ही हो, क्योंकि ये देख के फर्स्ट ग्लिम्स में लग नहीं रहा है कि ऐसा एडिटेड है ये फ़ोटो। उस फोटो में लोग केक खा रहे हैं, पीछे एक लड़की खड़ी हुई है केक की तरफ देखती हुई, और वो अंधेरी वो है। तो वो फोटो, मैं ये नहीं कहता हूँ कि मैं दावा नहीं कर सकता कि वो फोटो रियल है, बट रिसेंटली मेरा जो एक फ्रेंड है उसके एक फ्रेंड में ये फ़ोटो भेजी थी, ठीक है। अब ये फ़ोटो जो है बेसिकली मैं दावा ही नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, तो मेरे को मेरे को मेरे ऊपर डाल मत देना कि आपने बोल दिया कि ये सत्य है तो सत्य है। बट हाँ, जहाँ तक मेरे को लगता है वहाँ तक मुझे लग रहा है कि there is a high possibility. But anyway, so मैं उसका गूगल ड्राइव का लिंक आपको शायद नीचे दे दूंगा। अब ये घटना जो घटी मेरे साथ, ये घटी थी 2018 में। इस घटना पे आते हैं। अब क्या हुआ कि पहले इस घटना को ध्यान से सुनिएगा, उसके बाद फिर आ, कुछ जजमेंट दिया जा सकता है। एक समझदार आदमी कभी भी किसी भी चीज़ को डिस्कार्ड नहीं करता है। वो कभी भी ये नहीं कहता कि ये नहीं होता है, या वो कभी ये नहीं कहता कि ये होता है। यूट्यूब में 99% गुरु जितने भी हैं वो या तो पकड़ के बैठते हैं और या तो वो नहीं पकड़ के बैठते हैं। तो मैंने हमेशा आप लोगों को सिखाया है कि I don't know basket में डालिए, I don't know basket में डालिए, I don't know basket में डालिए।
अब जैसे कि ये फ़ोटो जो आपको, जैसे गूगल ड्राइव पे जो फ़ोटो आप देखोगे तो आपको एकदम से लगेगा कि यार ये there is a high possibility की रियलिटी हो, बट अल्टीमेटली लाइक अब मेरा ये फ़ोटो कहीं इंटरनेट पे अवेलेबल नहीं थी, तो ये फ़ोटो जो है बेसिकली um, जो भी फ़ोटो है अगर आप जूम करके देखेंगे तो नो आइडिया मतलब क्या है ये, बट एनीवे सो मैं बस मैं बस मैं ये कहूँगा कि पॉसिबिलिटी ख़त्म नहीं होती है, पॉसिबिलिटी ना होने की भी है, पॉसिबिलिटी होने की भी है। आप कहते हो एलियन नहीं, एलियन नहीं, एलियन नहीं। ऐसे ही पहले बाइबल में क्या लिखा था? बाइबल में लिखा था कि बीच में सूर्य, सूर्य धरती बीच में, बाकी सब चक्कर लगाते हैं, ये बाइबल में लिखा हुआ है। फिर कॉपरनिकस ने आके बोला कि नहीं भैया ऐसा नहीं है, हम हम केंद्र पे नहीं है, धरती धरती केंद्र पे नहीं है, सूर्य केंद्र पे है। तो भैया बवाल हो गया, है ना। कॉपरनिकस को उसको सजा मिलने लगी, पनिशमेंट मिलने लगी, भगवान के खिलाफ जा रहे हो, ये जा रहे हो, वो जा रहे हो। अरे तुम खैर छोड़ो। तो आ, क्योंकि बाइबल में लिखा हुआ था तो वो सत्य वचन है, बढ़िया है। ऐसे ही अगर आप देखेंगे ध्यान से, आप देखेंगे कितना भयानक ये बोध का और ज्ञान, बोध और बिलीफ, यानी जो साक्षात्कार है या फिर मान्यता है, इसमें अगर आप डिफरेंस देखेंगे तो एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल देखेंगे आप कोरोना वायरस का। जब कोरोना वायरस आया, लोग मर रहे हैं, टीवी पे दिख रहे हैं लोग मरते हुए, ठीक है, चाइना की वीडियोस लीक हुई, वहां पे लोग सड़क पे मर गए थे। यहाँ पे लोग क्या कहते हैं, कोरोना फोरोना कुछ नहीं होता है। हमारे खुद के घर में लोग कह रहे थे कोरोना फोरोना कुछ नहीं होता। गांव में कई लोग कह रहे थे मोदी जी की चाल है ये, है ना, इस तरीके की जो टिप्पणी लोग कर रहे थे। तो जब कोरोना आ गया, जब कोरोना हो गया, जब बीमारी दिख गई, जब सांस फूलने लगी, साक्षात्कार हुआ सांस फूलने का, सिम्टम्स जब वो फील हुए, क्योंकि बीमार हुए तब भी कई लोगों को यकीन नहीं था, हो गया बीमार हुए नॉर्मल बीमार है, नॉर्मल बीमार है, ऐसे भी तो बीमारी होती रहती है, इसमें कोरोना क्या है। जब लोगों की सांस फूलने लगी, जब लोगों को ऐसा फील होने लगा कि ये कुछ अलग किस्म की बीमारी आ गई है, तब समझ में आया भैया कि कोरोना होता है। तो न्यूज़ चैनल पे दिख रहा है, सामने दिख रहा है, आंखों में दिख रहा है सामने, तो उसको आदमी को विश्वास नहीं हो रहा है। आप बताइए, अब आप सोचिए जब तक वो बोध हुआ तो कितनी बड़ी चीज़ है, एक्सपीरियंस कितनी बड़ी चीज़ है, आप समझ लीजिए। ठीक है, अब इस दास्ता पे चलते हैं, इस कथा पे चलते हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ 2018 में। कर्नाटका में मैं पढ़ाई करने गया, मेरा थर्ड ईयर चल रहा था, फोर्थ ईयर चल रहा था, शायद थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर। आप विश्वास नहीं करेंगे, मैं वहाँ से आया दिल्ली, और मेरा फ्रेंड था, उसका नाम रितेश है, और वो गुड़गांव में जॉब करता था। उस वक्त चैनल वैनल कुछ नहीं था ये, वो जॉब करता था। अब क्या हुआ कि जब वो जॉब करे तो पीछे एक घर था जहाँ पे काफ़ी, मतलब गुड़गांव में वो जॉब करता था और वहाँ से काफ़ी दूर उसका घर था, मतलब ऑलमोस्ट दस किलोमीटर, आठ दस किलोमीटर। और वो अंदर झोपड़ बस पट्टी, मतलब एक झोपड़ पट्टी का मतलब गलियाँ होती हैं, उसमें रहता था अंदर जाके। तो क्योंकि सस्ता था तो वहीं रहता था, तो हम लोग को भी वहीं रुकना था। मैं, एक और फ्रेंड था हमारा, और एक और, और, और रितेश था। तो हम आ, नहीं नहीं मैं थे मैं था और मेरा भाई था और रितेश था। अब मेरा भाई जो है वो कज़िन भाई। तो रितेश ने क्या किया कि रितेश जो हमारा फ्रेंड था वो कमरा दिखाया उसने। कमरे में जैसे हम गए तो वहाँ पे लाइट वाइट जल रही थी, छोटा सा कमरा था, फ्रिज रखा हुआ था, अपना चूल्हा बर्तन नीचे रखे हुए थे। बैचलर लाइफ तो आप जानते ही हैं। एक पलंग था, तो कहता है यार तुम लोग के लिए नीचे बिछा दे रहा हूँ, तुम लोग नीचे सो जाओ, हम ऊपर सो जाते हैं। मैंने कहा ठीक है, कोई इशू नहीं है। आह, तो हम लोग रात में नीचे सो गए। अब भाई लाइट चली गई। अब लाइट वहाँ पे जाती है, अब बोल रहा है कि यार लाइट चली गई क्योंकि यहाँ पे जाती रहती है, तो एक काम करो दरवाज़ा खोल लो। गर्मी का टाइम था, जून जुलाई का टाइम, दरवाज़ा खोल लिया भैया। अब मैं दरवाजे के जहाँ खुला हुआ है उस साइड मैं लेटा हुआ हूँ, चटाई बिछी हुई है, और लेफ्ट साइड जो है वो मेरा भाई लेटा हुआ है। अब रात में क्या हुआ कि मैं हल्के हल्के नींद में था, तो मुझे लगा मेरे पीछे, सर के पीछे कोई चल रहा है। अब सुनते रहिएगा, अभी आपको विश्वास नहीं होगा, अभी आपको कुछ ऐसी चीज़ होगी उसमें विश्वास होगा, मुझे खुद नहीं हुआ था, पहले सुनते रहिए। तो मैंने कहा ठीक है, एक काम करते हैं, कुछ पीछे चल रहा है तो देख लेते हैं। देखा तो कुछ नहीं था। अब क्या हुआ कि थोड़ी देर वो एक्टिविटी पीछे होती रही, तो ऐसा लगा कि कोई पीछे एक्टिविटी कर रहा है, मतलब कुछ खड़ा हुआ है, या मतलब खड़ा तो नहीं, मतलब कुछ है, मतलब कुछ एक्टिविटी हो रही है पीछे। मैंने कहा कुछ नहीं साला।
अब मुझे लगा मेरा भाई जो है वो सो रहा है, ठीक है। अब देखा तो सो रहा था, आंखें मतलब अंधेरा था तो दिख नहीं रहा था, बट वो भी लेटा हुआ था। तो अब क्या हुआ, वो एक्टिविटी जहाँ रितेश लेटा था, मतलब मैं, मेरे लेफ्ट साइड मेरा भाई, और उसके लेफ्ट साइड ऊपर पलंग पे, यानी जो आ, पलंग होती है, उधर रितेश लेटा हुआ था। अब रितेश के पैर के नीचे जहाँ पे रितेश था, आप विश्वास नहीं करेंगे, वहां पे मुझे हल्का हल्का कुछ शैडो सी दिखी, ठीक है। मैंने कहा ये बेकवा, ये मतलब मुझे इस पे विश्वास करना ही नहीं है। मैंने कहा करना ही नहीं। मैं देखा, आपने कहा होगा ऐसे ही कुछ होता रहता है ना, अंधेरे में कुछ दिखता रहता है, हमेशा होता होता रहता है। तो मैंने कहा ठीक है, कोई इशू नहीं है। अब वो जो काला साया था या जो शैडो थी, वो शैडो आ गई मेरे भाई के पास। तो मुझे कहा ऐसे ही हो रहा हो, कुछ कहीं कुछ रोशनी सी निकली होगी तो कुछ दिखता होगा, ऐसे छोड़ दिया। फिर फिर वो मेरे सर के पीछे फिर से आ गया। तो फिर मुझे डाउट हल्का सा हुआ कि मैंने कहा कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे। पर फिर भी मैं क्या कहा कि मैं मैंने कहा कोई इशू नहीं है, कोई मतलब ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, मतलब क्योंकि आ, ऐसा कभी सुनने में नहीं आया है कि कोई भूत प्रेत ने मार डाला आके, तो हमें क्यों मारेगा। तो अगर है भी अगर ऐसा कुछ तो हमसे क्या मतलब भाई, करने दो जो कर रहे हैं नाटक, भाई हमसे क्या मतलब। आप एक्टिविटी कर रहे हो, आप करते रहो, आपका अटेंशन सीकिंग बिहेवियर है तो ये तो मैं इंसानों से इतना परेशान हूँ कि अटेंशन सीकिंग बिहेवियर लोग लेते रहते हैं कि लड़कियाँ आती नाचती हैं, उनको लगता फेम आएगा। वो उर्फी जावेद ने बोल दिया रणवीर अलाहाबादिया के पॉडकास्ट पे कि आ, मुझे अटेंशन अच्छी लगती है। तो मुझे इतना जब इंसानों से ही इतना वो है तो मैंने कहा छोड़ो हटाओ क्या करना। तो क्योंकि मैं परेशान रहता हूँ वैसे भी ह्यूमंस अटेंशन सीकिंग भी है, तो मैंने कहा चलो कुछ नहीं है, ऐसे ही सो जाओ। अब धीरे धीरे सो गए हम दोनों। अब सुबह हुई तो मैंने कहा ऐसे रात का वहम होगा, इतना ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। अब जो हुआ वो इतना खतरनाक था कि आज तक वो मुझे बात याद। अब रितेश जॉब करके आया था तो वो सो रहा था अपना, उसको कोई मतलब नहीं, he was like totally out, black out. दरवाज़ा खुला हुआ था, रात में अंधेरा था। तो सुबह हुई, अपना निकले। अब मेरी मम्मी आई और कार से कुछ आ, उस समय हमारे पास इंडिका कार होती थी, तो उससे वो पिकअप कर, करने लेने आई कानपुर से कि चलो ले लेते तुम दोनों को, मैं और मेरा जो भाई था, मतलब कज़िन भाई। तो अब भैया मम्मी और ये ड्राइवर आगे बैठे थे।
और हम दोनों जो थे वो पीछे बैठे थे। गाड़ी चल पड़ी। गाड़ी चली तो मैंने कहा चलो विवेक से एक काम करते हैं, जो मेरा छोटा भाई है विवेक, एक काम करते हैं विवेक से कुछ रात के बारे में बता देता हूँ, एटलीस्ट कुछ इंटरेस्टिंग होगा बताने के लिए। मैंने कहा भाई रात में कुछ ऐसा हुआ था, मैं तुमको बताना चाहता हूँ। कहता वही ना वो जो पीछे एक्टिविटी हो रही थी सर के। मैंने कहा अरे, मैंने कहा ये क्या हो गया? मैंने कहा तुम्हें कैसे पता? कहते हैं हाँ यार मेरे को फील हो रहा था, मेरी फट रही थी, मैंने तुम्हें नहीं जगाया। फिर मैंने कहा कि अच्छा उसके बाद क्या हुआ? कहता फिर वो रितेश के पैर के पास चली गई और वो वहाँ पे भी हल्की हल्की कुछ एक्टिविटी हो रही थी, वो शेडो जो थी, और मैंने देखा भी, मैंने कहा हाँ यार ये तो मैंने भी देखा था। और भाई जो मैं बताने जा रहा हूँ उसने सब कुछ मेरे पास, कह रहा वो मेरे सर के पास भी आई थी जो शेडो थी। <laughs> मैं भाई आज तक हम डिस्कस करते हैं, इट्स बीन फाइव ईयर्स, मतलब it was something else only. मतलब ऐसा नहीं था कि कुछ दिखा या कुछ ऐसा, वो जो कुछ भी दिखता है उसको आप ये कह सकते हो शेडो है या कुछ भी ऐसा कुछ एक्टिविटी हुई, कोई ऐसा आदमी वहम करता आंखों में कुछ दिख गया, लेकिन ये कैसे हो गया कि एक दो आदमी को एक साथ कैसे एक्सपीरियंस हो रहा है, ये बड़ा खतरनाक था। तो सारी चीज़ें जो भी मैंने बताई वो पहले ही उसने मुझे बता दी। कहता मुझे भी ये फील हुआ था, मैंने तुम्हें नहीं जगाया, मुझे लगा मैं जगाऊंगा तो, आ, मतलब तो ऐसा जगाना सही नहीं होगा। तो ये एक्टिविटी थी, ये एक Paranormal एक्टिविटी हुई थी, बड़ी खतरनाक। तो देखिए मैं फिर भी लोगों से ये कहता हूँ कि देखो जितना मेरे को इसमें एक्सपीरियंस है, नॉलेज है, अब मुझे काफ़ी ऐसी ऐसी चीज़ें पता है जो शायद मैं आपको बताऊँ आपके हो, होश ही उड़ जाए, लेकिन कुछ भी ऐसा तथ्य मैं कैसे बता दूँ आपको, ठीक है। देखिए होता क्या है कि चक्र भी नहीं दिखते, ठीक है, कुंडलिनी भी नहीं दिखती, तो आप ये तो नहीं कह सकते नहीं होते हैं, है ना। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस पर मेरे, मेरी बातों पर विश्वास कर लो, मैं कह रहा हूँ कि कभी ऐसा ज़िंदगी में हो तो हो सकता है कि ये पॉडकास्ट आपको कुछ रिजेम्बलेंस दे साथ में कि हाँ चलो ये भी सिमिलैरिटी थी इसमें, कुछ ऐसा हो सकता था। बहुत लॉजिकल जो लोग होते हैं ना, वो लॉजिक कैसे काम करता है पहले समझने की कोशिश करो। जो लॉजिक होता है ना, जो एग्जिस्टिंग नॉलेज एंड एक्सपीरियंस है उसके बेस पे काम करता है। एक बार अगर ये नॉलेज आ गई कि एलियन दिख गया या कुछ हो गया, तो एलियन की छवि दिख गई। अब आपको एलियन की हर एक पिक्चर में अलग-अलग सिनेमेटोग्राफी या एनिमेट, एनिमेशन नहीं करना होता है, है ना। आपको एक बार एलियन दिख गया, आप उसी का बनाओगे फिर।
तो ऐसा तो है नहीं एलियन नहीं है। आज तो हाँ साइंस भी कह रही है कि there is very less possibility कि एलियन नहीं है। और ये भी कहा जा रहा है कि अगर ये पॉसिबिलिटी है कि एलियन नहीं है तो there is a high possibility कि साइमुलेशन है। मतलब सिर्फ हम ही हैं इस दुनिया में और हमें एक्सपेरिमेंट के रूप में डिज़ाइन किया गया है और देखने के लिए कि कैसे बिहेव करते हैं, क्या करते हैं, कुछ करते हैं, वो सब। तो हमें बेसिकली साइमुलेट किया गया। और क्यों किया गया? क्योंकि क्यों का जो है ना, ये जो कारण है, ये कारण का ये ये इस यूनिवर्स में काम करता है कि हर चीज़ का कारण होता है कि भगवान क्यों है, यूनिवर्स क्यों है। ये जो कारणवाद है, ये कारणवाद सिर्फ यही काम करता है। ज़रूरी नहीं है कि कुछ बनाया गया हो तो उसके पीछे कारण ही हो। हम जो सोचते हैं, हम अपने फंक्शनैलिटी के, अपने डिज़ाइन के हिसाब से सोचते हैं, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा एक्सपीरियंस था। और अगर आप चाहते हैं कि वो जो पिक्चर थी वो देखें तो मुझे एक दो कमेंट करें। अगर मुझे लगा कि आपको इंटरेस्टेड हैं देखने में तो मैं गूगल ड्राइव पे उसको डाल के आपको दिखा दूंगा। ऑल्दो देखिए इसमें क्या है कि फ़ोटोशॉप लग नहीं रहा है, बट हैविंग सेड that जो भी लोग खड़े हैं इनको मैं जानता नहीं हूँ, तो इसमें कुछ भी कहना मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि फ़ोटो वोटो देखने से किसी को यकीन नहीं होता। जब कोरोना सामने लोग मर रहे थे तब यकीन नहीं हुआ, खुद को कोरोना हुआ जब सांस फूली, जब खुद कई लोगों को तो खुद को भी कोरोना हुआ, कह रहे हैं भैया तबीयत नॉर्मल नॉर्मल तबीयत ख़राब है। बहुत बड़ी सीख है कोरोना से, कितने बड़े बेवकूफ़ लोग हैं बैठ के बस सुनते रहते हैं लोगों को। अगर आप देखो ध्यान से कि कुछ बोल दिया, क्योंकि आप अथॉरिटी मान लेना आपने किसी को, भाई आपने किसी को जब आप किसी से ज़्यादा सुनते रहते हो तो आपने उसको अथॉरिटी मान लिया है। अब वो जो कहेगा वही पत्थर की लकीर हो जाएगी आपके लिए, क्योंकि आपने अथॉरिटी मान लिया उसको, आप उससे अटैच हो गए। जैसे एक जब लड़की और लड़के में चक्कर चलता है, विवाह होता है आपस में, तो शुरू में अगर जो लड़का है जिसे ट्रैवल करना पसंद नहीं करता है और लड़की करती है, मोहब्बत होने के बाद लड़के को भी ट्रैवल करना पसंद आने लगता है। मोहब्बत होने के बाद अगर लड़का हाथ से खाना खा रहा है, लड़की चम्मच से खाना खा रही है, तो वो चम्मच से खाना खाने लगेगा। अभी विराट कोहली का देखा मैंने, अनुष्का शर्मा के साथ वो पूजा करने चले गए, जबकि विराट कभी पूजा नहीं करता था, ऐसा न्यूज़ आ रही थी, मैंने देखा था, ठीक है। तो पूजा करने लगे, मंदिर जाने लगे। तो ऐसे ही जब आपको गुरु से मोहब्बत हो जाती है तो गुरु की बात आप मानने लगते हो, ये एक अथॉरिटी क्रिएट होती है। लेकिन सत्य से आपका कोई वो नहीं है। ये सब सुनते रहो, सुनते रहो, सुनते रहो और सुन के उसके बाद बस बैठे रहो, क्योंकि कोई ज़िंदगी में परिवर्तन ही नहीं आ रहा, ठीक है। तो परिवर्तन निकलने से नहीं आता। नीचे कमेंट में कि आपने मेरी लाइफ चेंज कर दी, आपने ये कर दिया, आपने वो कर दिया। अरे भैया क्या कर सकते हैं, ठीक है। Thank you so much, take care, have a nice day.